बिना ओवन के plumcake, वो भी इतने आसान तरीके से, इतना स्पॉन्जी और टेस्टी, काश पहले पता होता। यही बोलेंगे आप जब ये रेसिपी देखेंगे। Hey everyone, वेलकम बैक टू माय kitchen. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी plumcake की रेसिपी। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन लेंगे और उसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। जैसे कि यहाँ हमने ब्राउन किशमिश लिया है और फिर हम इसमें ब्लैक किशमिश डालेंगे।
ब्लैक वाली जो किशमिश होती है वो साइज़ में थोड़ी बड़ी होती है, इसलिए हम उसे दो टुकड़ों में काट के डालेंगे। फिर हम इसमें टूटी फ्रूटी, चेरी और एप्रिकॉट को काट के डाल देंगे। यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग ड्राई फ्रूट्स यूज कर सकते हैं। कुछ ड्राई फ्रूट्स जो बाकी हैं वो हम इसमें बाद में डालेंगे। यहाँ पर सारे ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी हमने टू टेबल स्पून लिया है। ट्रेडिशनल तरीके से जो रम केक बनाया जाता है उसे चार से पाँच दिन रम में सोक करके बनाया जाता है, लेकिन हम इसे ऑरेंज जूस में बनाएंगे। आप चाहे तो इसे ट्वेंटी फोर आवर के लिए सोक भी कर सकते हैं, लेकिन हम इसे इंस्टेंट बना रहे हैं, इसलिए हम इसे ऑरेंज जूस में थोड़ी देर पकाएंगे, जिससे ये सारे ड्राई फ्रूट्स अच्छे से फूल जाएंगे। यहाँ पर इसमें मैंने हाफ कप ऑरेंज जूस डाला है। यहाँ पर आप फ्रेश ऑरेंज जूस का इस्तेमाल नहीं करें, यहाँ पर आप कोई भी पैकेट वाला ऑरेंज जूस ले सकते हैं। इसे हम मीडियम फ्लेम पर ही पकाएंगे, जिससे जो ये सारे ड्राई फ्रूट्स हैं वो अच्छे से जूस को सोक कर लेंगे और ये फूल जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सारे ड्राई फ्रूट हैं वो अच्छे से फूल गए हैं और ऑरेंज जूस भी पूरी तरह ख़त्म हो गया है, यानी कि जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो अच्छे से प्लम हो गए हैं।
तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे।
तो जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम केक टिन तैयार कर लेते हैं। केक टिन में हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसे ब्रश से चारों ओर फैला देंगे। फिर हम इसमें थोड़ा मैदा डस्ट करेंगे और एक्स्ट्रा जो मैदा होगा उसे निकाल लेंगे। इससे जो केक है वो बिल्कुल भी तली में चिपकेगा नहीं। अगर आपके पास बटर पेपर हो तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, पर ऐसे करने से भी आपका केक बहुत ही आसानी से निकल आएगा।
तो यहाँ पर हमारा केक टिन तैयार हो चुका है। तो अब हम भगोने को प्रीहीट करेंगे। यहाँ पर आप कुकर या कढ़ाई का भी यूज कर सकते हैं।
इसमें मैंने पहले से ही थोड़ा नमक डाल के रखा है। अब हम इसके ऊपर एक स्टैंड रखेंगे और इसे ढककर चार से पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर प्रीहीट करेंगे।
तो चलिए अब हम केक का बैटर बनाते हैं। उसके लिए हम एक बड़ा बोल लेंगे और उसमें आधा कप पिसा हुआ चीनी डालेंगे। साथ ही हम इसमें एक चौथाई कप तेल डालेंगे। यहाँ पर आप अनफ्लेवर्ड ऑयल का इस्तेमाल करें। अगर आप फ्लेवर वाले ऑयल का इस्तेमाल करेंगे तो केक में उसका फ्लेवर आएगा। साथ ही हम यहाँ एक चौथाई कप दही डालेंगे और आधा कप दूध डालेंगे। यहाँ पर दूध को पहले हमने बॉयल कर लिया था, फिर उसे नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे कर लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच वनीला एसेंस डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो चीनी है वो अच्छे से घुल जाए।
यहाँ पर आप बहुत ज़्यादा खट्टी दही का इस्तेमाल नहीं करें। तो यहाँ पर हमने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट डालेंगे। उसके लिए हम एक बड़ी छन्नी लेंगे और इसमें एक कप मैदा डालेंगे। आप चाहे तो इसे और हेल्दी बनाने के लिए यहाँ पर आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही हम यहाँ दो टेबल स्पून यानी दो बड़े चम्मच कोको पाउडर डालेंगे, जिससे इसका कलर तो चेंज होगा ही, साथ ही इसमें एक बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। फिर हम इसमें दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर डालेंगे। plumcake स्पेशली Christmas में बनता है, इसलिए इसमें ढेर सारे विंटर स्पाइसेस पड़ते हैं जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। इसलिए हम यहाँ डालेंगे हाफ टी स्पून दालचीनी का पाउडर और वन फोर टी स्पून सौंठ का पाउडर। यहाँ पर आप लौंग का भी पाउडर डाल सकते हैं। इन सारे स्पाइसेस का बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। आपके पास जो मसाले नहीं हो आप उसे स्किप कर सकते हैं। तो अब हम इसमें चुटकी भर नमक डालेंगे। साथ ही हम इसमें एक चम्मच बेकिंग पाउडर और एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे। अब हम इन सबको अच्छे से छान लेंगे। छानने के बाद हम इन सबको मिक्स करेंगे। इन सबको आप कभी भी बहुत जल्दी जल्दी मिक्स नहीं करें, इसे धीरे धीरे आराम से मिक्स करें। ध्यान रखिए इसमें बिल्कुल भी लम्स ना हो। जब सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए, फिर जो हमने ड्राई फ्रूट्स को ऑरेंज जूस के साथ पकाया था उसे डाल देंगे। इसमें से आप थोड़ा सा बचा लें ऊपर से cake को डेकोरेट करने के लिए। तो इसके साथ ही हम यहाँ कुछ और भी ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे जो हमने सोक नहीं किया था। तो यहाँ पर हम थोड़े काजू, बादाम और मगज़ ले रहे हैं। ये भी लगभग दो दो टेबल स्पून है। तो यहाँ पर हमने सारे ड्राई फ्रूट्स को ऐड कर लिया है। अब हम धीरे धीरे इन सबको मिक्स करेंगे। इसका बैटर हम बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाते हैं, इसे थोड़ा गाढ़ा रखते हैं, नहीं तो जो सारे ड्राई फ्रूट हैं वो तली में जाकर बैठ जाएंगे। तो यहाँ पर सब कुछ अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे cake टिन में डालेंगे। तो बैटर को हम अच्छे से cake टिन में डाल देंगे और इसे हल्का सा टैप कर देंगे, जिससे इसमें कोई भी एयर ना बने और ये अच्छे से सेट हो जाए। फिर हम इसके ऊपर बचे हुए ड्राई फ्रूट्स को डाल देंगे। तो चलिए अब cake को बेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा बर्तन है वो भी अच्छे से प्रीहीट हो चुका है। अब हम इसे सावधानी से उठाएंगे और इसमें cake टिन को डाल देंगे। तो अब हम इसे आठ से दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर और लगभग पचास मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे। तो यहाँ पर लगभग एक घंटे हो चुके हैं। अब हम इसे चेक करते हैं। इसमें हम टूथपिक या नाइफ से इसे चेक करेंगे। अगर वो पूरी तरह क्लीन निकल आए यानी cake पूरी तरह से पक चुका है। तो यहाँ पर हमारा Christmas special plum cake बनके तैयार हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिना बटर पेपर के भी ये cake इतनी आसानी से निकल गया है और इसमें एक बहुत ही अच्छा सा कलर भी आया है। ये cake बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनते हैं और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे नट्स भी डले हुए हैं। तो आप भी एक बार इस बहुत ही आसान तरीके से बनने वाले plumcake की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।